गुड मॉर्निंग गाइस, मैं Shivam आप सभी का स्वागत करता हूं आपकी अपने YouTube channel The Fire Study पर। फ्रेंड्स, हम लोग कर रहे हैं करंट का सेशन और आज हम लोग का सेकेंड वीक का है फरवरी मंथ का 2019, और इसमें हम लोग करने वाले हैं 8 से लेकर 14 जन फरवरी का 2019 का करंट अफेयर्स। इसमें जो है 40 महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हैं और बहुत ही अच्छे से बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है करंट अफेयर्स की इस वीडियो में। जो लोग प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं वो लोग playlist में जाकर देख लेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। अभी अभी कौन सा देश नाटो, अभी अभी कौन सा देश नाटो का 30वां सदस्य देश बन गया है? तो इसका सही उत्तर है मैसेडोनिया। दोस्तों, मैंने आपको पिछले वाले जब जनवरी वीक के करंट अफेयर्स बताया था उसमें बताया था कि मैसेडोनिया ने अपना नाम बदलकर उत्तरी मैसेडोनिया रख लिया है। ये यूरोप महाद्वीप पर, यूरोप महाद्वीप में अवस्थित है। इसने अपना नाम उत्तरी मैसेडोनिया रख लिया है और ये जो है नाटो का सदस्य देश बन गया है। अब दोस्तों नाटो बात आई है तो नाटो का पूरा नाम क्या होता है? नाटो, N A T O, important एक संस्था है नाटो। इसका पूरा नाम है North Atlantic Treaty Organization, North Atlantic Treaty Organization. इसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स, जो कि बेल्जियम की राजधानी है। और दोस्तों उत्तरी मैसेडोनिया की राजधानी है स्कोपजे, स्कोपजे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 25 फरवरी को राष्ट्रीय युद्ध संग्रहालय नेशनल वार म्यूजियम का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है कि 25 फरवरी को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेशनल वार म्यूजियम का उद्घाटन किया। ये कहाँ पर? नई दिल्ली में, इंडिया गेट, इंडिया गेट में ही नई दिल्ली में एक म्यूजियम बना है, उसका नाम है राष्ट्रीय युद्ध संग्रहालय, नेशनल वार म्यूजियम। उसका उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 11 और 12 फरवरी को भारतीय सेना ने किस राज्य में अभ्यास राहत का आयोजन किया? अभ्यास राहत, तो इसका सही उत्तर है राजस्थान। अभ्यास राहत का आयोजन भा-, अ, राजस्थान के 3 जिलों में किया गया। आप तीनों जिलों का नाम जान लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। कोटा, अलवर और जयपुर। कोटा, अलवर और जयपुर में 11 और 12 फरवरी को अभ्यास राहत का आयोजन किया गया। इसमें मानवीय सहायता एवं आपदा रहित अभ्यास था। ये, ये जो अभ्यास था इसका जो उद्देश्य था कि मानवीय सहायता एवं अभ्या-, आपदा रहित अभ्यास। कहाँ हुआ? राजस्थान। किस जिले में? कोटा, अलवर और जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में पीएम जय ऐप को गूगल प्ले स्टोर पर लॉन्च किया गया। पीएम जय में ए का अर्थ क्या है आपको बताना है। जो जय है इसमें जो ए है बीच वाला आपका, उसका अर्थ क्या है? आपके ऑप्शन स्क्रीन पर हैं।
तो इसका जो ए का मतलब होता है वो होता है आरोग्य। आरोग्य इसका पूरा नाम हो जाएगा पीएम जय का हो जाएगा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो ए फॉर आरोग्य, जे फॉर जन, वाई फॉर योजना, पीएम फॉर प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना इसका पूरा नाम हो जाएगा। और इसका उद्घाटन, इसको लॉन्च किया था भारत के प्रधानमंत्री ने 23 सितंबर 2018 को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से हर बार प्रश्न आ रहे हैं किसी भी स्टेट एग्जाम में। अभी इस बार बिहार पीसीएस ने पूछा था और यूपी के जब हाई कोर्ट एआरओ का एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था। आयुष्मान भारत, इसी को कहते हैं आयुष्मान भारत। ये जो है विश्व की स्वास्थ्य सेवा में सबसे बड़ी योजना है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना या आयुष्मान भारत योजना, ये पूरे विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना है और इसको रांची झारखंड से शुरू किया गया था 23 सितंबर 2018 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पिछले तीन वर्षों में सरकार को किस पुरातत्व स्थल से सबके सबसे ज़्यादा राजस्व प्राप्त हुआ है? इसमें पूछा गया है जो इनकम है गवर्नमेंट को किस पुरातत्व मतलब किस आर्कियोलॉजी प्लेस से आपको सबसे ज़्यादा राजस्व मिला है? तो इसका सही उत्तर है ताजमहल। आप सबको पता होगा ताजमहल कहाँ है। ताजमहल कहाँ है आप कमेंट्स करके बताइएगा। और इसको यूनेस्को में भी शामिल किया गया है। 2015 से लेकर 2018 तक ये जो है तीन वर्षों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाला ताजमहल बन गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, टी ट्वेंटी में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली भारतीय महिला क्रिकेटर। इसमें पूछा गया है भारतीय महिला क्रिकेटर जिन्होंने सबसे तेज अर्धशतक लगा दिया, उनका नाम है स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना को ही आईसीसी 2019 और 2018 के लिए उनको wisdom of the women lady cricketer चुना गया है। और 6 फरवरी को स्मृति मंधाना ने महज 24 गेंदों में 50 रन बना डाले थे और ये भारत की सबसे तेज महिला टी ट्वेंटी अर्धशतक लगाने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। इन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ 24 गेंदों में 50 रन बनाए थे। अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली महिला कौन सी है, तो उनका नाम है सोफी डिवाइन। सोफी डिवाइन ने टी ट्वेंटी में महज 18 गेंदों पर 50 रन बना डाला था, सोफी डिवाइन ने विश्व में। अगर भारत में पूछा जाए तो स्मृति मंधाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हाल ही में दिनेश भाटिया को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो दिनेश भाटिया को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो इनका उस देश का नाम है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना में दिनेश भाटिया को भारत का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। दोस्तों एम्बेसडर शब्द का याद से मुझे आया, कल मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने बताया है दो अप्रैल 2019 तक का सभी महत्वपूर्ण जो आपके ब्रांड है और उसके एम्बेसडर हैं, जो कि हर परीक्षा में एक प्रश्न आना ही आना है, बिना सोचे समझे आंख बंद करके वहीं से एक प्रश्न आना ही आना है। तो उस वीडियो को जो लोग नहीं देखे हैं playlist में जाएंगे, उसमें आपको मिल जाएगा वाली वीडियो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अर्जेंटीना दोस्तों, इसका सही उत्तर दिनेश भाटिया, भारत का राजदूत अर्जेंटीना में नियुक्त किया गया है। अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स और ये दक्षिणी अमेरिका में पड़ता है और यहीं पर पंपास का घास, पंपास घास का मैदान अर्जेंटीना में ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई ने द्विमासिक मौद्रिक नीति में रेपो रेट यानी रेपो दर को 6.50% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो द्विमासिक मौद्रिक नीतियों में उनका रेपो रेट होता है, रेपो दर होता है, पहले वो 6.50 था, अब उससे घटाकर आरबीआई ने कितना प्रतिशत कर दिया? तो इसका सही उत्तर है 6.25, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। रेपो रेट क्या होता है दोस्तों? रेपो दर क्या होता है कि जब भी कोई commercial bank Reserve Bank of India से लोन लेता है उसी को हम लोग कहते हैं रेपो दर। तो आरबीआई का पहला रेपो रेट कितना था द्विमासिक? 6.50, अब उसको घटाकर 6.25 कर दिया है। आरबीआई का गवर्नर 25 में शक्तिकांत दास हैं और आरबीआई का मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दरवाजा बंद अभियान भाग 2 की शुरुआत किसने की थी? मैंने जब आपको कल वाली वीडियो में बताया, जो लोग नहीं देखें जाके देख लीजिए, मैंने सब उसमें सारे ब्रांड और एम्बेसडर बताए हैं। तो दरवाजा बंद अभियान में भी मैंने आपको बताया था कल, तो उसके अमिताभ बच्चन और अनुष्का शर्मा। तो दरवाजा बंद अभियान भाग 2 की शुरुआत अमिताभ बच्चन ने किया था, फिर बाद में जाके अनुष्का शर्मा भी उसमें जुड़ गई थी। तो इसमें दो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो पहले तो इसका सही ऑप्शन है अमिताभ बच्चन और महिलाओं में अनुष्का शर्मा भी उनके साथ दरवाजा बंद अभियान में साथ में थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 6 फरवरी को किस राज्य पुलिस ने डिजी कॉप एप्लीकेशन लॉन्च किया है? डिजी कॉप एक एप्लीकेशन है, वो आ, किस राज्य ने, राज्य की पुलिस ने इसे लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया है चेन्नई की पुलिस ने। चेन्नई तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, और चेन्नई की पुलिस ने लॉन्च किया है डिजी कॉप एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन क्या करेगा दोस्तों कि यातायात पर निगरानी रखेगा। जो भी चेन्नई शहर में यातायात होगा उसके लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है चेन्नई चेन्नई पुलिस द्वारा, उसका नाम है डिजी कॉप। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कहाँ पर विश्व धरोहर केंद्र वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर, विश्व धरोहर केंद्र यानी वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर स्थापित किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है मायापुर, वेस्ट बंगाल। मायापुर के पश्चिम बंगाल में जो है आपका विश्व धरोहर केंद्र बनेगा, वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर बनेगा, और इसमें जो है 45 देशों के आध्यात्मिक शिविर को शामिल किया जाएगा।
शिविर मतलब स्पिरिचुअल, आध्यात्मिक, मतलब आध्यात्मिक मतलब उसका इंग्लिश होता है स्पिरिचुअल। स्पिरिचुअल 45 देशों के आध्यात्मिक शिविर को शामिल किया जाएगा। ये मायापुर पश्चिम बंगाल में बन रहा है दोस्तों विश्व धरोहर केंद्र, और इसकी लागत को लग, लगनी है 3000 करोड़ रुपए, थ्री के करोड़ मतलब 3000 करोड़ रुपए इसकी लागत लगेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 फरवरी को किसने स्मृति ईरानी, 6 फरवरी को स्मृति ईरानी ने कहाँ से इंडिया साइज परियोजना का शुभारंभ किया? किसने, सॉरी गलत लिख उठा, 6 फरवरी को स्मृति ईरानी ने कहाँ से इंडिया साइज परियोजना का उद्घाटन किया? तो इसका सही उत्तर है मुंबई। मुंबई से स्मृति ईरानी ने इंडिया साइज परियोजना का शुभारंभ किया। और जो ये आपका इंडिया साइज परियोजना है, इसका उद्देश्य है कि रेडी टू वियर कपड़ों पर मानक तैयार करने का। रेडी टू वियर कपड़ों पर जो मानक स्टैंडर्ड तैयार किया जाएगा अब वो मुंबई से ही तैयार होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नवीनतम आंकड़ों के अनुसार स्वाइन फ्लू के कारण सबसे ज़्यादा लोगों की मौत किस राज्य में हुई है? तो स्वाइन फ्लू का जो साइंटिफिक नेम है एन वन एच वन, रासायनिक नाम उसका N one H one, H one N one. ये आपका आई एस 2015 में क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद जीका वायरस अभी आपका बी एड में पूछा गया था, एडीज मच्छर के काटने से होता है। तो आप लोग याद कर लीजिए, स्वाइन फ्लू को ही एन वन एच वन कहा जाता है। और ये सबसे ज़्यादा राजस्थान में फैल गई थी। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री जो चुने गए हैं उनका नाम अशोक गहलोत है। राजस्थान की राजधानी जयपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2019 यानी intellectual property index, intellectual property index 2019 में भारत का स्थान क्या है? तो भारत का स्थान 2019 में 36 स्थान है। अगर बात कही जाए कि 2018 में भारत का बौद्धिक संपदा सूचकांक में क्या स्थान रहा तो लोग 44 बताएंगे, 44 था भी, लेकिन इस बार भारत ने 8 अंकों की सुधार की है और 36वां स्थान 2019 में बौद्धिक संपदा सूचकांक में प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बुरी बोट पोलो, पोलो बुरी बोट एलो त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। बुरी वोट एलो ये जो फेस्टिवल है ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वर्ष 2017 के लिए कितने कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किए? संग, राम, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वर्ष 2017 के लिए कितने कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किए? तो इसका सही उत्तर है 42। भारत ने, भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संगीत नाटक अकादमी के लिए 42 पुरस्कार प्रदान किए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सात फरवरी को अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय का सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है शैलेश। शैलेश को अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय में सचिव के रूप में, सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया है। अब यहाँ अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय आया है, यानी अल्पसंख्यक मंत्री कौन है? उनका नाम है मैन। मैन का पूरा नाम मुख्तार अब्बास नकवी। मुख्तार अब्बास नकवी ये जो है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात फरवरी को आयोजित उज्ज्वला उत्सव, उज्ज्वला उत्सव में लॉन्च किए गए P M U I, P M U U I गान उज्ज्वला भारत उज्ज्वला के रचयिता कौन है? जो एक, एक गाना लिखा गया है P M U Y, P M U I मतलब प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना इसका पूरा नाम है। उज्ज्वला भारत उज्ज्वला के रचयिता पूछा गया कौन है गाने के, तो कैलाश खेर एक सिंगर आपको पता होगा, कैलाश खेर। तो कैलाश खेर ने ही गाना गाया है Ujjwala Bharat Ujjwala. P M U I का पूरा नाम प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नासा द्वारा किस वर्ष को 1880 के बाद से चौथा सबसे गर्म वर्ष घोषित कर दिया गया है? नासा ने पहले तो तीन वर्ष को बहुत ज़्यादा गर्म घोषित किया था, अब चौथा कौन सा वर्ष हो गया जिसको नासा ने बहुत ही गर्म वर्ष बताया है, मतलब हॉट ईयर बताया है, वो है 2018। 2018 को नासा ने चौथा सबसे गर्म साल बताया है। और सबसे ज़्यादा गर्म साल कौन सा था? वो था आपका 2016। ये सबसे ज़्यादा हॉट ईयर है, मोस्ट हॉट ईयर 2016 नासा ने बताया। नासा का पूरा नाम क्या होता है दोस्तों, आप इसको कमेंट करके बताइए। नासा का मुख्यालय कहाँ पे है ये भी आपको कमेंट में बताना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस स्थान को जम्मू कश्मीर का तीसरा प्रशासनिक विभाग एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीज़न बनाने को मंजूरी मिली है? तो इसका सही उत्तर है लद्दाख। आपको पता होगा कि लेह और लद्दाख में बहुत कम बारिश होती है और इसी स्थान पर जम्मू कश्मीर का तीसरा डिवीज़न बनने जा रहा है। इसके पहले दो डिवीज़न जम्मू कश्मीर में थे, पहला तो जम्मू था और दूसरा कश्मीर था। और ये जो आपका लद्दाख है ये पहले जो है कश्मीर डिवीज़न में आता था, लेकिन अब लद्दाख है खुद तीसरा डिवीज़न कश्मीर का बनेगा और इसका जो हेडक्वार्टर होगा लद्दाख का वो होगा लेह में, लेह। और लद्दाख के अंदर दो ज़िले आएंगे, लेह और कारगिल।
तीसरे डिवीज़न में दो जिले होंगे, लेह और कारगिल। फिर से अगर आपको समझ नहीं आया मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। पूछा गया कि जम्मू कश्मीर को, जम्मू कश्मीर का तीसरा प्रशासनिक यानी थर्ड एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीज़न किसको बनाया गया, यानी लद्दाख को। इसके पहले जम्मू में, जम्मू कश्मीर में दो डिवीज़न थे, जम्मू और कश्मीर। तो पहले लद्दाख आपका कश्मीर के अंदर आता था, लेकिन अब लद्दाख एक फ्री डिवीज़न खुद तीसरा बन गया है। इसका हेडक्वार्टर लेह में है और लद्दाख के अंतर्गत दो जिले आएंगे, लेह और कारगिल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। 9 फरवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस पूर्वोत्तर राज्य में डीडी अरुण प्रभा का अरुण प्रभा दूरदर्शन चैनल का उद्घाटन किया? तो 9 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री मोदी ने अरुणाचल प्रदेश का दौरा किया था और वहीं पर उन्होंने अरुण प्रभा चैनल को लॉन्च किया था अरुणाचल प्रदेश में। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश में ही ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट की आधारशिला भी रखी है। आपको याद रखना होगा, G F I green field airport की आधारशिला भी अरुणाचल प्रदेश में मोदी जी ने रखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रिलीज हुई पुस्तक लॉ जस्टिस एंड जुडिशियल, हाल ही में रिलीज हुई एक पुस्तक love justice and judicial power, judicial power किसने लिखा है? तो इसका सही उत्तर है मूलचंद शर्मा ने। इस पुस्तक को लिखा है मूलचंद शर्मा ने। पुस्तक का नाम फिर से आप लोग पढ़ लीजिए, law justice and judicial power, law justice and judicial power, इसको लिखा है मूलचंद्र शर्मा ने। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। ये दोस्तों ये पुस्तक लिखी गई है कि भारत के पूर्व रहे चीफ जस्टिस रहे पी एन भगवती के ऊपर, पी एन भगवती के ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है और लिखा किसने? मूलचंद शर्मा ने। मैं आपको एक बात बता दूं कि जो पी एन भगवती भारत के पूर्व चीफ जस्टिस हैं, उन्हों, उनको जो है जनहित याचिका का जनक कहा जाता है। जो आपका पी I L होता है, जनहित याचिका होता है, पी I L जो दायर करते हैं लोग, तो वो उसके जनक कौन है? फादर ऑफ पी I L, उनका नाम है P N Bhagwati, P N Bhagwati. और उसी के ऊपर एक पुस्तक लिखी गई है law justice and judicial power, उसके लेखक हैं मूलचंद्र शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। 11 फरवरी को पीएम नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर पेट्रोटेक 2019 का उद्घाटन किया? तो आपको पता होगा कि अभी हाल ही में ग्रेटर नोएडा में एक्सपो लगा हुआ था, एग्जीबिशन चल रहा था, और उसी में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पेट्रोलियम और रसायन मंत्रालय द्वारा के, के तरफ से उन्होंने इसका उद्घाटन किया ग्रेटर नोएडा में, ग्रेटर नोएडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंगली जानवरों की प्रजातियों के संरक्षण के लिए कॉप थर्टीन का आयोजन कहाँ पर किया गया? कॉप थर्टीन, सी ओ पी, कई कॉप होता है, कॉप का पूरा नाम होता है conference of parties, conference of parties. COP thirteen का जो बैठक है, आयोजन है, वो आपका भारत देश में ही हुआ, भारत में ही हुआ। भारत में कहाँ? गांधीनगर में। गांधीनगर कहाँ की राजधानी? गुजरात की, और गुजरात के गांधीनगर में। और इसका जो मस्कट है, जो शुभंकर है, वो रहे रहेगा आपका great Indian bustard, great great Indian bustard. आपको फिर से रिपीट करता हूँ कि जंगली जानवरों की जो प्रजातियाँ हैं उनको बचाने के लिए, उनको संरक्षण देने के लिए कॉप थर्टीन का आयोजन भारत में किया गया, भारत के गुजरात में गांधीनगर में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड में। आपको यहाँ पर जी जी ट्रिपल जी आप याद कर लीजिए, आपका एक क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। गुजरात, गांधीनगर, और इसका जो शुभंकर है, मस्कट है, वो great Indian bustard, great Indian bustard. चलिए यहाँ से इतना क्वेश्चन जान गए हम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, किस राज्य में गुरु पद्म संभव की 19 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो ये जो राज्य है आपका, ये असम, असम में, असम में ही, सॉरी, किस राज्य में गुरु पद्म संभव की 19 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो इसका सही उत्तर है ओडिशा। ओडिशा इसका सही उत्तर है। ओडिशा के गजपति जिले के चिरांग नामक स्थान पर गुरु पद्म संभव की 19 फीट ऊंची का अनावरण किया गया। अब दोस्तों गुरु पद्म संभव है कौन, मैं उनके बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। इनको जो है तिब्बत में बौद्ध धर्म का संस्थापक माना जाता है। तिब्बत, तिब्बत की राजधानी है ल्हासा, और तिब्बत में जो गुरु पद्म संभव है इनको जो है बौद्ध धर्म का संस्थापक माना जाता है। और इनकी मूर्ति का जो 19 फीट ऊंची मूर्ति है उसका अनावरण उड़ीसा के गजपति जिले के चिरांग नामक स्थान पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य सरकार ने प्रत्येक दुल्हन को एक तोला सेने सोना देने की घोषणा की है? एक तोला सोना देने की घोषणा की है कहाँ की सरकार ने प्रत्येक दुल्हन को? तो ये सही उत्तर है आपका असम। असम की सरकार ने अरुणाधति योजना के तहत, अरुणाधति योजना के तहत प्रत्येक दुल्हन को एक तोला सोना देने की घोषणा की है। ये असम के लिए लागू होता है। किस योजना के तहत? अरुणाधति योजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आरबीआई ने छोटे और सीमांत किसानों के लिए बिना गारंटी वाला ऋण, आरबीआई ने छोटे और सीमांत किसानों के लिए बिना गारंटी वाले कृषि ऋण को सीमा एक लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया है? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पहले जब बिना गारंटी के, मतलब बिना कोई सामान आप गिरवी रखे हुए, जब आप कोई सामान गिरवी नहीं रखते हैं तो उसको कहा जाता है विदाउट गारंटी, नो गारंटी। बिना गारंटी वाले कृषि ऋण की सीमा पहले एक लाख थी, अब उसको बढ़ाकर आरबीआई ने कितना कर दिया है छोटे और सीमांत किसानों के लिए, उसको कर दिया है 1.6 लाख, मतलब एक लाख साठ हज़ार रुपये तक आपको अब कुछ गिरवी नहीं रखना होगा। ये आरबीआई ने कहा किसके लिए? सीमांत और छोटे किसानों के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिमालयी क्षेत्रों में बादल फटने की घटनाओं का पूर्वानुमान लगाने के लिए एक हिमालयन क्लाउड वेधशाला मतलब हिमालयन क्लाउड ऑब्जर्वेशन सेंटर कहाँ स्थापित किया गया? तो इसका सही उत्तर है उत्तराखंड। दोस्तों आपको पता होगा कि 2012-13 में एक त्रासदी आई थी केदारनाथ में और उसी के ऊपर मूवी बनी है केदारनाथ, जिसमें आपको कुछ सीन्स देखने के मिल जाएंगे। बॉलीवुड की मूवी केदारनाथ है, इसी के ऊपर बनी है। इसीलिए उत्तराखंड में हिमालयन क्लाउड ऑब्जर्वेशन सेंटर यानी हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित किया गया है उत्तराखंड में। और उत्तराखंड के कहाँ? टिहरी जिले में। और दोस्तों टिहरी आया है तो टिहरी से मैं आपको बता दूं कि भारत का सबसे ऊंचा डैम टिहरी बांध है। जो लोग अभी तक ये पढ़ते चले आ रहे हैं कि भाखड़ा नांगल बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है, उसको आप लोग अपडेट कर लीजिए। आपका सबसे ऊंचा बांध अब हो गया है टिहरी बांध, करीब 880 फीट के आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रैमी पुरस्कार 2019 में सोलो आर्टिस्ट के रूप में बेस्ट रैप एल्बम अवार्ड जीतने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? तो इनका नाम है कार्डी बी। कार्डी बी जो है ग्रैमी पुरस्कार 2019 में सोलो आर्टिस्ट के रूप में बेस्ट रैप एल्बम अवार्ड जीतने वाली महिला बन गई कार्डी बी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इकसठवां जो ग्रैमी पुरस्कार 2019 में इकसठवां आयोजन हुआ और ये कहाँ हुआ? अमेरिका के लॉन्स लॉस एंजलिस में, लॉस एंजलिस में। मैं इसके ऊपर आपको शाम को आज एक वीडियो देने वाला हूं कि ऑस्कर अवार्ड 2019 से 20 महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे जो आपकी परीक्षा में दो प्रश्न वहां से आपके पूछे ही पूछे जाने हैं। तो शाम की वीडियो के लिए रात में 9 बजे आप लोग तैयार रहिएगा, Grammy Oscar awards. Next question आपका है, हाल ही में विश्व रेडियो दिवस वर्ल्ड रेडियो डे कब मनाया गया? तो 13 फरवरी को रेडियो दिवस के रूप में मनाया जाता है, आप सबको पता होना चाहिए। और इसका जो थीम था, आजकल दोस्तों थीम जरूर पूछ, आप लोग दिवस अब नहीं कम पूछता है दिवस, लेकिन थीम बहुत पूछता है। मैं एक वीडियो आपको बाद में बताऊंगा जिस दिन दूंगा शाम को, मैं एक इम्पॉर्टेंट दिवस और उसके थीम के बारे में मैं वीडियो आपको बनाऊंगा, लेकिन अभी नहीं, 10 दिन बाद करीब मैं इसके आपको वीडियो दूंगा। तो इसका जो थीम है विश्व रेडियो दिवस का, उसका है डीटीपी यानी डायलॉग टॉलरेंस एंड पीस, मतलब संवाद, सहिष्णुता और शांति। विश्व रेडियो दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है। इसका थीम था इस बार का संवाद, सहिष्णुता और शांति, मतलब डायलॉग, टॉलरेंस एंड पीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 13 और 14 फरवरी को बांध सुरक्षा व पांचवा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ?
तेरह और चौदह फरवरी को बाघ सुरक्षा पर जो पांचवा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है वो आपका भुवनेश्वर, उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, वहीं पर हुआ था बाघ सुरक्षा का पांचवा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस टीम ने लगातार दूसरी बार रणजी ट्रॉफी 2019 का खिताब जीत लिया है? जिसने 2018 में जीता था उसी ने 2019 में जीत लिया, वो है विदर्भ की टीम। विदर्भ की टीम रणजी ट्रॉफी 2019 और 18 की विजेता रही है। इस बार उन्होंने सौराष्ट्र को हराया है। उप विजेता टीम सौराष्ट्र, विजेता team Vidarbha, Ranji trophy 2019। Next question, 10 February को किस राज्य में क्रेमिका फूड पार्क का उद्घाटन किया गया? तो ये हिमाचल प्रदेश। दोस्तों हिमाचल प्रदेश का पहला मेगा फूड पार्क है क्रेमिका फूड पार्क, और हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला। और हिमाचल प्रदेश में ही बन गया है भारत का सबसे ऊंचा वोटर सेंटर, मतदान केंद्र। अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि भारत का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र, तो वो है हिमाचल प्रदेश में ही। आपको स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने अरुंधति योजना शुरू की? तो ये मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं आपको ऊपर बता चुका हूं। जिन लोगों ने वीडियो को सीरियसली देखा है वो लोग वीडियो को कमेंट करके बताइए कि किस राज्य सरकार ने अरुंधति योजना शुरू की। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एनटीपीसी ने एसबीआई के साथ कितने रुपए के ऋण पर हस्ताक्षर किए, समझौते पर हस्ताक्षर किए? एनटीपीसी, एनटीपीसी का पूरा नाम होता है National Thermal Power Corporation of India, National Thermal Power Corporation of India, NTPC. और ये एनटीपीसी भारत की सबसे बड़ी ऊर्जा उत्पादन कंपनी है जो भारत को ऊर्जा देती है। ऊर्जा उत्पादन की भारत की सबसे बड़ी इकाई है एनटीपीसी। और इसका सही उत्तर है पाँच हज़ार करोड़ रुपए। एनटीपीसी ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ पाँच हज़ार करोड़ रुपए पर समझौते पर हस्ताक्षर किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के राष्ट्रपति को अफ्रीका संघ का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो मिस्र, मिस्र के राष्ट्रपति को अफ्रीका संघ का नया अध्यक्ष चुना है। अब दोस्तों मिस्र के राष्ट्रपति हैं तो राष्ट्रपति का नाम भी आपको पता होना चाहिए। तो मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट का नाम है Abdel Fattah al Sisi, Abdel Fattah al Sisi. मिस्र को इंग्लिश में कहते हैं इजिप्ट, और मिस्र की रा-, जो राजधानी है वो है काहिरा, और काहिरा जो है, काहिरा से ही निकलती है नील नदी। मतलब काहिरा शहर से आपसे पूछा जाए किस नदी पर बसा हुआ है तो वो नील नदी पर है। और जो इजिप्ट के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी हैं, इन्हीं को अफ्रीका संघ का नया अध्यक्ष चुना गया है। अफ्रीका महाद्वीप के में पचपन देश हैं, अफ्रीका महाद्वीप में पचपन देश हैं, और इसकी जो अफ्रीकी संघ की स्थापना 2001 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
किस देश में बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास अमन 19 की शुरुआत, किस देश में बहुउद्देशीय समुद्री अभ्यास अमन 19 की शुरुआत कहाँ पर हुई? आपको बताना है किस देश और कहाँ पर हुई। तो इसका सही उत्तर है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में जो है समुद्री अभ्यास अमन 19 का आयोजन हुआ और पाकिस्तान के किस शहर में? पाकिस्तान के कराची शहर में। दोस्तों मैं आपको बता दूं जानकारी के लिए कि अमन 19 जो है इसकी शुरुआत 2007 में हुई थी और ये पाकिस्तान की नौसेना इसे हर दो साल में एक बार आयोजित करता था, आयोजित करता है। तो इस बार जो है छठवां संस्करण है। आप ले लीजिए 2007 से 2019 तक, तो 12 साल में कुल मिलाकर इस बार छठवां संस्करण है और इसमें 45 देश शामिल थे। इस आयोजन में 45 देश शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने, किस देश की अदालत ने हिंदी को अपना तीसरी आधिकारिक भाषा, थर्ड ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में शामिल कर लिया है? तो इसका सही उत्तर है यूएई, मतलब यूनाइटेड अरब अमीरात। तो इसका सही उत्तर है संयुक्त अरब अमीरात। आपका यह प्रश्न यूपी बीएड 2019 के एंट्रेंस एग्जाम में आया था। पूछा गया था किस देश की अदालत ने, विश्व का कौन सा ऐसा देश है जिसने हिंदी को अपना तीसरा आधिकारिक भाषा बना लिया है, ऐसे पूछा था उसका प्रश्न। तो इसका सही उत्तर था संयुक्त अरब अमीरात ने। इसके पहले वहाँ की दो ऑफिशियल भाषा थी, आधिकारिक भाषा दो थी, पहली अंग्रेजी और दूसरी अरबी, अब तीसरी बन चुकी है हिंदी। आपको बता दूं कि यूनाइटेड अरब अमीरात की जो राजधानी है वो अबू धाबी है और दुबई शहर यूएई में ही पड़ता है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष को रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया गया? आपका जो आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, टेबल पढ़ा होगा, जो आवर्त सारणी पढ़ा होगा, उसको किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय आवर्त सारणी वर्ष के रूप में घोषित किया गया? तो ऑप्शंस आपके हैं। इसका सही उत्तर है 2019। 2019 को संयुक्त राष्ट्र ने रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछेगा जरूर साइंस में। वर्ष 2019 को क्यों ऐसा किया है कि 2019 को ही अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया? क्योंकि 2019 में इसकी 150वीं वर्षगांठ मनाई गई। मैं आपको बता दूं कि रूस के एक वैज्ञानिक मेंडलीफ ने आवर्त सारणी की खोज की थी और इसीलिए अट्ठारह सौ उनहत्तर से लेकर 2019 तक आप जोड़ेंगे तो 150 आएगा। तो कभी भी आपको डाउट हो कि किस सन को मनाया गया तो आप अट्ठारह सौ उनहत्तर से 2019 जोड़ लीजिए, 150 अगर आ जाए तो यानी 2019 को संयुक्त राष्ट्र ने रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाया। इसकी खोज की थी रूस के वैज्ञानिक मेंडलीफ ने आवर्त सारणी की खोज किया था। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त। जितने भी प्रश्न फरवरी के 8 से लेकर 14 फरवरी तक जितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके बने मैंने आपको बता डाला। चलिए अब एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम लोग कि कौन-कौन से ऐसे राजदूत हैं जो भारत के लिए बनाए गए हैं। अमेरिका में हर्षवर्धन श्रृंगला को, अमेरिका में हर्षवर्धन श्रृंगला, कोलंबिया में संजीव रंजन, अर्जेंटीना में दिनेश भाटिया, जो आपको अभी आप ऊपर मैंने बताया था कि भारत का राजदूत अर्जेंटीना में दिनेश भाटिया, और ऐसे ही भूटान में रुचिर कंबोज और मालदीव में सुंजन सुधीर। इसके पहले जब मालदीव वाला मैंने बताया था संजय सुधीर आपको बताया था, तो यही संजय सुधीर यहाँ से ये वाला हो जाएगा। चीन में विक्रम मिस्री को, विक्रम मिस्री को चीन के लिए भारत का राजदूत बनाया गया है। तो इस तरीके से आज का टॉपिक यही जो है समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई है। वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। दोस्तों आप लोग जितना ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे, जितना ज़्यादा शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा लाइक करेंगे, उससे मेरा मनोबल और बढ़ेगा और मैं आपको अच्छे अच्छे वीडियो, अभी मैं आपको सुबह और शाम दो वीडियो अवेलेबल कराता हूँ, ऐसे मैं आपको दिन में तीन बजे भी वीडियो अवेलेबल कराने लगूंगा। पहले आप लोग सब्सक्राइब अच्छे से कर लीजिए, अभी सत्रह हज़ार जल्दी से इसको पूरा कर दीजिए सब्सक्राइबर, फिर ऐसे धीरे धीरे हम आपको अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहेंगे। तो शाम को आप लोग साढ़े नौ बजे तक तैयार रहिएगा ऑस्कर अवार्ड जाने के लिए। 2019 की इंपॉर्टेंट वीडियो आएगी जिसमें मैं बताऊँगा सभी ऑस्कर अवार्ड जिन जिन लोगों को दिया गया, कहाँ कैसे क्या है, कितने क्वेश्चन बनेंगे एग्जाम में, कैसे क्वेश्चन आएंगे, और इस ऑस्कर से एक दो क्वेश्चन तो पक्का पक्का है, अच्छे अच्छे एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।